एक सास की तीन जुएवाली बहुए अंजली सुभा के समय अपने दोनों हाथों से अपने सिर को खुजाते हुए अपनी मा लक्षमी के पास आती है, जिसके बाद वो रोते हुए अपनी मा से कहती है देखो ना मा, मैंने आपसे कहा था, इन दोनों चुड़ैलों को मेरे पास मत सुलाओ, आपकी दोनों बेटियों की वज़ा से मेरे सर में जुए पढ़ गई है तबी कोमल नीच से उठकर बाहर आती है और कहती है कोमल ये सब कही रही थी कि तभी वहा बारती भी आ जाती है और कहती है अच्छा ये बात है, अब तुम अपनी गलतियों का सारा जिम्मा मेरे सर थोब दोगी, ऐसा नहीं होगा अभी बताती हूं तुम्हे अंजली ऐसा कहते ही भारती के बाल पकड़ लेती है एक तरफ भारती और अंजली की लड़ाई हो रही थी तो वहीं दूसरी तरफ कोमल भी इस लड़ाई में शामिल हो जाती है और अंजली और भारती के बाल पकड़ कर लड़ने लगती है अपनी तीनों बेटियों को चूहे बिल्ली की तरह लड़ते हुए देख लक्षमी से रहा नहीं जाता और वो अपनी चड़ी उठा लेती है अगर अब तुम तीनों जंगली चुड़ेलों की तरह लड़ती रही तो मैं तुम तीनों को अपनी चड़ी से मार मार कर सुझा दूंगी वो तीनों अपनी मा के हाथ में चड़ी देखकर हैरान रह जाती है और चुपचाप खड़ी हो जाती है आज मैं तुम तीनों का सर साफ करने की कोशिश करूंगी और अगर किसी ने भी कोई बहाना बनाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा लक्षमी की तीनों बेटियों को बच्पन से ही जुएं पढ़ने की दिक्कत थी वो जितनी भी कोशिश करती लेकिन उनकी तीनों बेटियों के सिर से जुएं खतम ही नहीं होती ऐसे ही धीरे धीरे उसकी तीनों बेटियां बड़ी हो जाती है लेकिन बड़ी होने के बाद भी स्कूल से लेकर कॉलेज तक भी उन तीनों की कोई सहेलिया या दोस्त नहीं बन पाती अब वो तीनों शादी के लाइक हो जाती है एक दिन लक्ष्मी अपने आप से कहती है ये भगवान अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरी तीनों बेटियों को कोई पसंद नहीं करेगा मैं उनकी शादी आखिर कैसे करवाऊं तब ही उसे पंडित की कॉल आती है हाँ पंडित जी बोलिए कोई रिष्टा मिला है क्या आपको मेरी बेटियों के लिए अरे हाँ लक्षमी बेहन एक ही घर के तीन लड़कों के रिष्टे तुम्हारी तीनों बेटियों के लिए आए है तु कहो रिष्टा पक्का कर दू लेकिन रिष्टा पक्का करने से पहले एक बात सुन लो तु मैं उन्हें अच्छा खासा दहेज देना पड़ेगा अरे पंडित जी ये भी कोई पूछने वाली बात है आप रिष्टे की बाचीत आगे को बढ़ाओ मैं दहेज देने के लिए बिलकुल तैयार हूँ इतने समय से मैं अपनी बेटियों के लिए पैसा ही तो जोड रही थी लक्ष्मी अपनी तीनों बेटियों की शादी में बहुत सारा दहेज देती है और विदाई होने के समय वो अपनी तीनों बेटियों से कहती है देखो मेरी बेटियों, तुम्हारे सरखी परिशानी के बारे में तुम्हारे ससुराल वालों को पता नहीं चलना चाहिए अगर किसी को पता चला तो तुम जानती हो न, अच्छा नहीं होगा इस बात को अपने तकी रखना और अपने सर का थोड़ा ध्यान रखना अगर मैं अपनी दोनों बेहनों से दूर रहूंगी, तो मेरे सर में एक भी जुए नहीं पढ़ेंगी तीको तो सही, कैसे बोल रही है, खुद तो जुओं की खदाने और दूसरों को दोशी ठहरा रही है अब तो भगवान ही जाने क्या होगा तुम तीनों के साथ, मैंने तो अपनी पूरी कोशिश कर ली, अब तुम तीनों अपने ससुराल में अपना अच्छे से ध्यान रखना अब तुम अपने पतियों के साथ यहां रहोगी, अगर कोई भी परिशानी या दिक्कत हो, तो तुम मुझे बता सकती हो नहीं माजी, कोई परिशानी नहीं और नहीं कोई दिक्कत है ठीक है, फिर मैं आराम करने जा रही हूँ, तुम तीनों भी अपने कमरों में जाकर आराम कर लो निरंजना के कहने पर उसकी तीनों बहू अपने कमरों में चली जाती हैं और आराम करने लगती हैं अगले दिन जैसे ही सवेरा होता है उसके तीनों बेटे नाश्टे की टेबल पर बैठे हुए अपना सिर खुजाने लगते हैं हे भगवान ये सब क्या कर रहे हो तुम तीनों सुबा उठते ही तुम्हारे हाथ तुम्हारे सर के अंदर है हे भगवान ये सब देखना ही बाकी रह गया था क्या मुझे अरे मा अब आपको मैं क्या बताऊं कल रात सोने के बाद जब मैं सुबा उठा तो मेरी सिर में बहुत खुजली मचने लगी आ मा, जब से अंजली मेरे साथ सोई है, तब सही मेरे सिर में खुजली मचने लगी है, कहीं अंजली के सिर में जुए तो नहीं हो रही ओ, अच्छा, तो ये बात है, मुझे तो लगा था कि कोई, मुझे एलर्जी हो गई है अरे लगता है भारती के सिर में भी जुए हो रही है, उसके साथ सोने के बाद ही मुझे खुजली मचनी शुरू हो गई थी निरंजना अपनी बेटों की एक नई सुन्ती, जिसके बाद रसोई में अंचली, भारती, कौमल, तीनों आपस में बाते करने लगती है हे भगवान, ये क्या हमारी वज़े से हमारे पतियों के सर में भी जुए हो गई है औरे ये सब छोड़ो, उन बेचारों को देखो तो सही अपना सर खुजा खुजा कर पागल हो गई है, गगण जी का तो बुरा हाल ही हो गया है वो तीनों अपने पतियों को देखकर खुब जोर-जोर से हसने लगती है ये सब करिश्मा देख रही होती है अंजली अपने जुए वाली बात को नाश्टे वाली बात पर पर परदे की तरह ढाल देती है जिसके बाद वो करिश्मा को नाश्टा करवाने लगती है देखते ही देखते कुछ दिन बीच जाते है और अब तो प्रदेप, लकी और गगण का बहुत बुरा हाल हो जाता है कुछ दिनों के लिए वो तीनों अपनी एक मीटिंग में घर से बाहर चले जाते है जिसके चलते, पहले दिन पर करिश्मा को अपनी तीनों भावियों के साथ सोना पड़ता है करिश्मा के कहने पर वो तीनों भी सो जाती है अगले दिन जैसे ही करिश्मा नीन से उठती है, उस बेचारी के सिर में भी खुजली शुरू हो जाती है ए भगवान, ये सब क्या है, मेरे सर में क्या हो रहा है उसे कुछ समझ नहीं आता, वो सीधा अपनी मा निरंजना के पास जाती है अगर ऐसी बात है तो मैं आज इस बात का परदा फाश करके ही रहूंगी ऐसा कहकर निरंजना, मैगनिफाई गलास उठाती है और अपनी तीनों बहुओं के पास पहुँच जाती है और उन्हें एक साथ बिठाती है आज मैं इस बात का पता लगा कर ही रहूंगी की आखिर तुम्हारे साथ सोने के बाद हर कोई सर में खुजाने क्यों लगता है निरंजना जैसे ही मैगनिफाई गलास से उनका सिर देखती है तो वो हैरान रह जाती है जी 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 ये भगवान तुम्हारे सर में तो इतनी सारी जुएं हैं ये सुनते ही वो तीनों रोने लगती हैं और रोते हुए कहती हैं मा जी दरसल हम तीनों की शादी नहीं हो रही थी गाउं का हर एक व्यक्ति जानता था कि हमें जुएं होने की परिशानी है इतना कहते ही वो तीनो अपनी सास के पेरों में गिर जाती है और उससे माफी मागने लगती है जिसके चलते निरंजना कहती है ओहो परिशान क्यों हो रही हो तुम तीनो की तीनो तुम जानती नहीं हो कि मैं वेदो की बेटी हूँ मुझे हर एक का अच्छा नुस्खा आता है मैं एक ही दिन में इस घर की सभी सदस्यों के सर से जुएं खत्म कर दूँगी तुमें परिशान होने की कोई जरुवत नहीं है निरंजना अपनी तीनो बहुँआं को कुछ नहीं कहती वो तुरंट कुछ जड़ी बूटियां एकठा करके एक दवाई बनाती है और उस दवाई को वो अपने घर के सभी सदस्यों के सिर में लगा देती है यहां तक कि अपनी तीनो बहुँआं के सिरों में भी जिसके बाद उन तीनों की जुएं हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाती है और वो अब खुशी खुशी अपने ससराल में रहने लगती है